रादस्थान के जैपूर से खबर जहां शाहपूर के वाड़ चार निवासी प्रसूता में कोरोना पॉजिटिव की पुस्टी हुई आपको बता दें चार निवासी प्रसूता इसमें शामिल है और इस खबर ने पुरे छेत्र में खल बली मचा दी है। चिकत्सा विबाग की टीम जाच में लगी हुई है। पहला सेनिटाइजेशन टनल बनाया गया है। इसका लोकार पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए अनुसूर्चित जाती जन जाती वं मुली ओबी सी एक का महासंग के प्रदिश अद्यच संकरलाल जात्वत के द्वारा किया गया। सेनिटाइजेशन टनल के निर् करोना महामारी को देखते हुए श्री रामतार वर्मा निवाशी साप्रा ने अंगली सोलर वे कंपनी की तरफ से जो स्विव के मालिक है जिनोंने सेनेटराइज मशीन बढ़ाई है और जिसे सेनेटराइज मशीन का यहां से सेल भी करते हैं इसको बेचते भी हैं एक मशीन अपनी दुबान के शाम ने जो सेनेटराइज की मशीन लगाई है जो ज्यादा पब्ली के आवाज जावी रहने के कारण अपने आने जाने वाने जो आसपास के लोग आते जाते हैं वो भी सेनेटराइज हो की दिसे आते जाते हैं और यह भामसा की रूमिनों ने काम किया ह TV1 India News के लिए संतोष कुमार वर्मा की रिपोर्ट शाहपुरा रारस्थान रारस्थान के विराटनगर से खबर जहां विराटनगर में लॉकडाउन का अनलॉक का दूसरा दिन रहा एक तरफ विराटनगर में उनलॉक के दूसरे दिन लोगों की जोड़दार भीड़ देखने को मिली वहीं बिना मास के घूम रहे लोग किसी भी व्यक्ति को इस कुरोणा दौर के चलते इस विशय पर कोई भी डर नहीं था यहाँ भी देखा गया विराटनगर SBI बैंक के सामने बैंक ग्रहकों की इतनी लंबी भीड़ देखकर लोग सनाटे में थे कुरोणा संकट को देखते हुए व्रद लोग अपनी पेंशन के लिए काफी कड़ी धूप में खड़े रहे और लाइन लगाकर सभी अपनी बारी का इंतिजार करते हुए नजारा है कि 3-4 घंटों तक लाइन में लगना पड़ा उसके बाद उनका काम हुआ प्रापसूशना के अनुसार बताया जा रहा है कि बैंक में स्टाफ की कमी होने के करण ऐसी लोगों में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है इस करण से ग्रहकों को लंबी देर तक अपनी बारी का इंतिजार करना पड़ता है जिसमें ग्रहकों की मांग है कि बैंक में और स्टाफ बढ़ाया जाए जिससे आने वाले लोगों को तकल्लुफ ना हो उपकंड छेतर विराटनागर में SBI बैंक के सामने लगी कस्टूमरों की बीड आई दिन ये समझ्षा देखने को मिलती है जिसमें की काफी लोग लाइन में लगे हुए हैं और इनको एक बार अंदर परवेस करने के बाद में केवल लेंडेन का काम ही किया जा रहा है जिनक महसूस करें आप दूप में इस परकार से देखिए फिर मिलाता हूँ हाँ सार कितनी देर हो कि आपको लाइन में लगे हुए है अच्छा तो क्या जब आप मिल रहें अंदर से बैंक से अच्छा तो दूप में आप कैसा महसूस करें है ठीक है हाता हूँ आपको कितनी दाय तो आपको पैंसल लेने हैं किया आपकी जी कितने महीने किया पैंसल आपकी दो महीने तो क्या कहते है बैंक वाड़े अच्छा अच्छा TV1 इंडिया नियूज के लिए जितिंद्र परजापती की रिपोर्ट विराट नगर रादस्थान प्रारस्थान के पाली विधानसभा छेत्र में रोहट पंचाय समीति में कॉंग्रेस के युवानेता महावीर सिंग सुक्रलाई ने इंद्रोका की दाड़ी माड़पुरिया के नरेगा साइट पर श्रमिकों को मास्क और जूस की बोदले वित्रित की हैं सुक्रलाई ने कोरोना से बचने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग के पालन करते हुए सभी को कारे करने की हिदायत दी और साथी मास्क सेनिटाइजर का उपयोग साथ में करें ना हो तो साबन से अपने हाथों को बार-बार साफ करें ऐसा भी सभी से आग्रा किया है इस दोरान सरपंच दिलदार खान कॉंग्रेस सेवाल जिलाधेच मोहन हटेला, पुरुव शेहरत देट, प्रकास, सांखला, सहिद काफी सारे लोग मौजूद थे TV1 एंडिया निउस के लिए सोहन गुनपाल की रिपोर्ट, पाली, राजस्थान धायल हुए खुमारा मेगवाल को तीश वर्सों से रहे सरकारी कागजात होते हुए भिमारपीड के साथियों से इसमें सरपंच चुप है और सरपंच का फर्स क्या बनता है, यह अभी तक इनी को इस पस्ट नहीं है अपने गाओं में घटना होती है तो सरपंच पहले जाता है और पुलिस को सूचना देता है, घायलों को अस्पताल पहुँचाना और आस्वाशन देना उनकी जिम्मेदारी है, परंतो ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला पहले भी कुमाराम में अल दो बार केश जीच चुके हैं और साथियों और यहां गरीब परिवार की मदद करने के लिए आगे आए ब्रश्ट चार सरपंच गाओं में उपसे सभी लोगों का कहना था कि इस तरीके की गतिविधियां गलत हैं और सभी जरूरतमंदों की अल गलत में तपाली मेरे आग ऐ realized के वहार गश्जाविधिया मेलस मेरे बाभी के साथ मेरे फ्र Sun जा और पॉद्र गण्यों देवार और किया है सब्सक्राइर मेरी मेरी साहट मेरे लोग गणिया मेरे हласти मेरे साथ मेरे और प्रू मेरे है उसे बढ़्री अवै niye श्क्राइं लिए ओमाराम की रिपोर्ट जोदपुर राजस्तान आखिरकार गिरफ्त में आया पैंथर जी हां हम बात कर रहे हैं रारिस्थान के विराट नगर छेतर की जहां विधानसभा छेतर के ग्रामपंचाय सुठाना के गोपी पुर्ठाडी में आसपास की गामों में आतंक मचाने वाला पैंथर गिरफ्त में आही गया है आपको बता दें कि कुछ दिन पहले हनुमान सहाय सैनी के मकान में घुसकर पैंथर ने बकरी का शिकार किया था और इससे ग्रामवासी काफी परेशान थे गुसकर सिकार करता था और काफी जादा नुकसान पूरे छेत्र में कर चुका था पतिक शर्मा का कहना है कि CCTV कैमरे की मदद से बच्डे की जान बच पाई थी ग्रामपंचय सुठाना के उपसरपंच जैराम गुरजर ने बताया सुठाना में आठ दस घटनाएं इस पैंथर की वज़े से हो चुकी थी इसके बाद में वन विभाग को जानकारी मिली जिस पर वन विभाग ने कारवाई करते हुए आखिरकार उसे पिजडे में डाली दिया है पुरेदेश में कोरोना महामारी का अतंक जारी है इस बीच लोग जरूरत मंदों की मदद करते हुए नजर आ रहे है बात करें ये दिरारिस्थान के विराट नगर की तो विधायक कोश से खादसामगरी की आपूर्ती की गई है जरूरत मंदों को राशन किट वित्रित की गई है और इसमें विधायक विकास कोश से विराट नगर नगर पालिका में पांसो राशन किटों का वित्रड हुआ है इस वराण डॉक्टर अभाय आदफ शंतुष जैन देशराज सैनी सहित काफी सारे लोग मौजूद थे कोरोना मावारी को देखते भी हमारे छेत्र के विधायक श्री इंद्रा सिंग गुजर विधार नगर नगर पालिका में जासर किट भेजे गए जिनका सरु समाज में जुर्थ बंद लोगों को वित्रंग किया गया और आगे जैसे भी जुद पड़ेगी उन्हीं को विधा सर्केट वित्रंग किया जाएगा किसी को भूका नहीं रहने देंगे भूका नहीं सौने देंगे ये उनका उद्देश्य है टीवी वन इंडिया न्यूज के लिए जीत इंदर परजापती की रिपोर्ट विराट नगर रादस्तान